नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं shuttering को वाटर लेवल में किस तरह से किया जाता है। दोस्तों, जब हम घर की छत की ढलाई करने के लिए शटरिंग करते हैं, चाहे आप वो प्लेटों से कराएँ चाहे आप प्लाई से कराएँ, वो ऊपर नीचे होती है, यानी कहीं झील होगी तो कहीं उठा हुआ हिस्सा होगा, एक्यूरेट नहीं होती है। तो उसको बिल्कुल सीधा करने के लिए, उसको प्लेन करने के लिए हमें वाटर लेवल लगाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वाटर लेवल नहीं करेंगे शटरिंग का और ऐसे ही उस पर आप सरिया बांध के छत की कास्टिंग कर देंगे तो आपकी जो छत है वो भी उसी शेप में कास्ट हो जाएगी और उससे आपकी जो छत है उसकी स्ट्रेंथ पे भी फ़र्क पड़ेगा और जो छत है वो देखने में भी अच्छी नहीं लगेगी। तो इसलिए दोस्तों शटरिंग का जो वाटर लेवल करना है वो बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके लिए दोस्तों हम क्या करते हैं, जो नीचे हमने फ्लोर का लेवल का वाटर लेवल उतारा हुआ है वहाँ से हम जो हमारे कॉलम के सरिये निकले हुए हैं ऊपर, उस पर हम इस तरह से पेंट से निशान लगा लेंगे। आप वाइट पेंट या येलो पेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये निशान दोस्तों आपको किस हिसाब से लगाने हैं, जैसे मान लीजिए आपका जो लेंटर लेवल आएगा, आपको जो स्लैब का लेवल आएगा, हमारा यहाँ पे चौदह फीट है, तो चौदह वो प्लस हम इसको ढाई से तीन फीट ऊपर लगाएंगे ताकि हमारे आई लेवल पे रहे और मेजरमेंट करने के लिए हमें झुकना ना पड़े और आसानी से हमारा काम हो जाए। अगर आप बिल्कुल नीचे लगा देंगे छः सात आठ इंची पे तो आपका मेजरमेंट करने में दिक्कत आएगी और आपके वाटर लेवल में भी फ़र्क आ सकता है। तो आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से दो फीट, ढाई फीट, तीन फीट जो भी आपको सूटेबल हो, आप इस तरह से नीचे के फ्लोर से वाटर लेवल उठा के सारे कॉलम के सरियों पे लगा लें। उसके बाद कॉलम टू कॉलम आप जहाँ पे भी आपने पेंट से वाटर लेवल लगाया है उस पर धागा बांध लें और जो नीचे आपने फ्लोर से जो लेवल लिया है उसको एक बार रीचेक ज़रूर कर लें ताकि किसी तरह की कोई गड़बड़ ना हो। जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमने धागा बांध लिया और फिर उसके बाद जो शटरिंग है उस पर आप ऐसे इंची टेप लगाकर इसको चेक कर सकते हैं। और जो आपको जो चेक करना दोस्तों, आपको सारे बॉटम चेक करने हैं, जितने भी आपके बीम के बॉटम हैं उनको आपको चेक करना है, क्योंकि जो ऊपर जो आपने प्लेटें वगैरह लगाई वो तो आपने साइज़ में ऑलरेडी जो साइड बीम लगाया है दस इंची डाउन है, बारह इंची है, उतना आपने साइडें बना के लगाई हुई हैं, तो उसको आपको बाद में करना है। लेकिन जो मेन है वो आपको बीम को चेक करना है, यानी वाटर लेवल में जो मेन है शटरिंग में वो है बीम। बीम का वाटर लेवल आपको बिल्कुल ठीक करना है। आप ऐसे इंची टेप की मदद से भी कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पे कर रहे हैं, लेकिन इसमें दोस्तों काफ़ी परेशानी होती है। इसके लिए मैं आपको अलग तरीका बताता हूँ। उसके लिए आपको एक गेज बना लेना है, एक लकड़ी का पीस ले लेना, उस पर आप या तो एक्सो ब्लेड से मार्किंग कर लें जितने भी ऊपर आपने वाटर लेवल निशान लगाया, जैसे हमने यहाँ तीस इंची लगाया तो एक तीस इंची पे पेंट से या एक्सो ब्लेड से कट मार लें और एक आप एक इंची नीचे कर लें। एक इंची नीचे वाले का क्या काम है वो भी आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पे दोस्तों हम एक रीप की लकड़ी ले ली है और इस लकड़ी पे हमें अपना जो है मेजरमेंट बना रहे हैं। यहाँ पे हम दो मार्किंग करेंगे क्योंकि हमने तीस इंची ऊपर उठाया है, तो एक हम करेंगे तीस इंची का और एक करेंगे हम उनतीस इंची का, एक इंची छोटा।
वो किस काम आता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो आपको इस तरह से ये जो रीप लेकर या एक सरिया लेकर आप उस पर ग्राइंडर से कट लगा सकते हैं, जितना भी आपने लेवल उठा रखा है। तो ये देखिए, हमने पहले तीस इंची पे लगाया, उसके बाद हमने उनतीस इंची पे लगा लिया। उसके बाद ये देखिए, हमारा जो बीम है वो दो फीट चौड़ा है, तो हमने दो तरफ हमने सूता बांधा है। अगर चौड़ाई ज़्यादा बीम की तो दोस्तों आप दोनों तरफ से चेक करें। और उसके बाद ये जो हमने बनाया है मेजरिंग टेप, इस पे आप इस तरह से रख के देख सकते हैं और आपका सूता इस मार्किंग पे आना चाहिए जो आपने मार्किंग लगाई है। और जो नीचे वाला जो आपने एक इंची छोटा लगाया दोस्तों, उसका क्या काम है वो भी मैं आपको बताता हूँ। वो दोस्तों हम इसलिए लगाते हैं, जो हमारा बीम है जैसे लंबा है या छोटा भी है, तो कोई भी बीम का जो आप शटरिंग करते हैं वो हमेशा बीच में से आपको थोड़ा उठा के रखना है, एक से डेढ़ इंची। वो इसलिए दोस्तों जब आप चौड़ी कास्ट करते हैं, कास्ट करते वक्त अगर गलती से लोड से हल्का फुल्का शटरिंग बैठता भी है, बाद में खोलने के बाद भी कुछ होता है, तो हमारा बीम का लोड हमेशा बना रहे। तो आपको एक धनुष की तरह, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, जैसे धनुष की शेप होती है, इस तरह से आपको बीच में से शटरिंग को उठा के रखना है। और ऐसे ही आपको जो छत कमरे वगैरह उसको भी सेंटर से उठा के रखना है। ये बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, ये आर्किटेक्ट भी ड्राइंग में मेंशन करता है। इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। एक लेवल में आपको कभी भी नहीं रखना है लेवल को, बीच में से हमेशा उठा के रखें। तो ये इस वजह से होता है, हम यहाँ एक इंची उठा रहे हैं इसलिए हमने उनतीस इंची पे लगा दिया। तो बीच में हम उनतीस इंची रखेंगे और उसके बाद दोनों तरफ हम उसको बढ़ाते बढ़ाते तीस इंची फाइनल कर देंगे। इस काम के लिए दोस्तों दो टीमें लगती हैं, एक नीचे होती है जो जैक को टाइट या लूज़ करती है और एक ऊपर जो चेक करता है। अब ये हमारा सेंटर आ गया बीम का, तो मैं आपको दिखा दूँ, ये हमारा तीस इंची का निशान है लिखा है और ये हमारा उनतीस, तो हम यहाँ पे उनतीस लेंगे, यानी कि बीच में से हमारा एक इंची उठ जाएगा। तो ये आप देख पा रहे हैं, हम जैसे उसको टाइट करते हैं हमारे निशान से मैच कर गया है। तो इस तरह से आपको दोनों तरफ से बीम को चेक करना है, एक तरफ से नहीं करना है। इस ऐसे में दोस्तों होगा क्या, एक तरफ हो सकता है बीम डाउन रह जाए और एक तरफ आप बिल्कुल उसको ठीक कर दें। तो आपको अगर बीम की चौड़ाई ज़्यादा है, दोनों तरफ आपको धागे बांध के इसको करना है। और ये हमारा कॉलम है, कॉलम के साथ में हमने दोस्तों तीस इंची रखा है। और जो धागा बांधना है दोस्तों, आपको एक्यूरेट जो आपने पेंट का निशान लगाया है उसी पे बांधना है, ऊपर नीचे नहीं रखना है। ये देखिए एंड टू एंड हमने पूरा लंबा धागा बांध लिया है। और जो धागा बांधना आपको बिल्कुल टाइट रखना है, धागे को लूज नहीं रखना है, इससे आपके वाटर लेवल में फ़र्क आ सकता है। तो स्टार्टिंग पॉइंट पे हम तीस इंची लेंगे और आगे चलते चलते सेंटर तक इसको हम उनतीस इंची पे ले आएंगे। तो इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। इस तरह से आपको बीच में से उठा के रखना है बीम को। और छत भी हमारी सेंटर से उठा के रखते हैं हम। तो छत का किस तरह से करते हैं वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूँ। इस काम में दोस्तों आप अपने किसी अनट्रेंड लेबर को ना लगाएं, इसके लिए आप अपना फोरमैन या मिस्त्री जो कि समझदार हो उसी को इस काम पे लगाएं। अगर अनट्रेंड बंदा होगा दोस्तों तो आपका काम वो ख़राब कर सकता है। इस तरह से आपको पूरा मेजरमेंट कर लेना है। सबसे पहले आपको जितने भी बीम है दोस्तों उनको करना है। मेन इसके अंदर बीम ही है, तो बीम के जितने बॉटम हैं उनको आपको लेवल में कर लेना है। और जहाँ से भी आपको जैक उठाना है उसके लिए आपको इस तरह से तार नीचे इसके अंदर से क्रॉस कर देना है या आप एक्सो ब्लेड कर सकते हैं, क्योंकि नीचे खड़े हुए बंदे को ये पता नहीं होगा कि आप कौन से जैक को लूज या टाइट करने के लिए बोल रहे हैं। तो आप एक्सो ब्लेड की मदद से या तार की मदद से इस काम को आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद छत का कैसे लेवल करते हैं वो मैं आपको अब बताता हूँ। इसके लिए दोस्तों जो हमने नीचे चैनल लगाई है प्लेटों को रोकने के लिए, उनका अहम रोल होता है, क्योंकि हमारी जो चैनल है उन्हीं के ऊपर हमारी प्लेटें रेस्ट कर रही हैं। तो एक एक प्लेट तो हम उठा नहीं सकते। तो जैसे हम नीचे से चैनल को उठाएंगे या लूज करेंगे तो उससे जुड़ी हुई सारी प्लेटें हमारी नीचे या ऊपर हो जाएंगी। तो ये जो हमने चैनल लगाई हैं बेस की, जिसके ऊपर हमारी सारी प्लेटें टिकी हुई हैं, इनके नीचे ही हमारे जैक हैं इसी पे। तो जब भी हम जैक टाइट करेंगे तो चैनल उठेगी, तो इससे जुड़ी हुई सारी प्लेटें भी हमारी उठती चली जाएंगी। तो जहां आपका चैनल का रूट चल रहा है यानी ज्वाइंट है प्लेटों को, उस पर आपको इस तरह से एक ईंटा पे सूता बांध लेना है, एक सिरे पे, और एक दूसरे सिरे पे बांध लेना है। अब क्योंकि आउटर जितना भी था हमारा, जितने बॉटम थे बीम के, वो तो हमारे लेवल में है, तो अब हमें सिर्फ बीच का हिस्सा करना है। तो उसके लिए आप ऐसे किनारे पे रख लेंगे एक ईंट और दोनों तरफ आप धागा बांध लेंगे। और क्योंकि अब हमारा जो धागा है वो ईंट के ऊपर के लेवल से है, तो हमारे बीच में भी जितनी भी धागे क्रॉस हो रखा है उस पर हम इस तरह से ईंटा रख रख के चेक कर सकते हैं कि हमारा जो शटरिंग है वो कहीं डाउन तो नहीं है। अगर डाउन होगा तो हमारा ईंटा के ऊपर से धागा निकल जाएगा, अगर अप होगा तो हमारे ईंटे से नीचे चला जाएगा। तो इस तरह से आप एक लंबे लंबे चैनल जहाँ जहाँ आ रही है उस उस पर आप इसको कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे हमारा ये डाउन है तो इसको हमें उठाना है, तो आप नीचे जैसे जैक टाइट करेंगे उठता चला जाएगा, आपको नज़र भी आ जाएगा। ये देखिए जैसे वो टाइट कर रहे हैं जैक को, ये उठता चला जा रहा है। तो इस तरह से आप एक ईंट का, ये ईंट को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं एक फर्मे की तरह, और इससे भी आप इसे सीधा सीधा ऐसे करके इसको लेवल कर सकते हैं। जैसे आप ये देखेंगे हमारा आ गया है। और इस कमरे को दोस्तों हम बीच से भी उठाना है। ये देखिए नीचे हमारा जैसे जैसे इसको टाइट करेंगे ये एरिया उठता चला जाएगा। ऐसे आप जैक को टाइट या लूज़ करके इसको मूव कर सकते हैं ऊपर नीचे। तो पूरा ऐसे आप हर ज्वाइंट पे ऐसे ईंट रख रख के चेक कर सकते हैं। ये देखिए हमारा इसमें भी अभी डाउन है, तो ये हिस्सा भी हम उठा देंगे। ये देखिए कितना गैप है, और जैसे वो जैक टाइट कर रहे हैं आप प्लेट में हरकत महसूस कर सकते हैं, वो उठ रही है। तो इस तरह दोस्तों आप उसको पूरे को जो एरिया बाई एरिया, आप पहले एरिया सिलेक्ट कर लें और रूम बाई रूम आप इसको पूरा सेट करते चलें। इस काम के लिए दोस्तों जिस भी एरिया में आप काम कर रहे हैं उसके एरिया में से बीच में से आप ऐसे एक प्लेट निकाल लें ताकि नीचे खड़े हुए लेबर को आप ये बता सकें कि कौन से जैक को टाइट या लूज़ करना है। और जैसे आपका काम खत्म हो जाए इस प्लेट को आप कवर कर दें। अगर आप ऐसे ओपन छोड़ेंगे तो कोई लेबर इसके अंदर घुस सकती है और आपकी साइड पे एक्सीडेंट होता है। उसके बाद आपको करना है जो सेंटर है, जो भी रूम है उसका बिल्कुल सेंटर पॉइंट आपको निकाल के उसको बीच में से उठा के उसको सेट करना है। तो उसके लिए आपको जो कॉलम है, जो चारों कोनों पे कॉलम है, अगर कॉलम नहीं है कहीं तो आप वहाँ जैक वगैरह खड़ा कर सकते हैं। तो ऐसे क्रॉस में आप धागा बांध लें एक कॉलम से उसके अपोजिट साइड में। जैसे हमने इस तरफ वाला बांधा तो इसका जो सामने वाला कॉलम है दोस्तों उस पर हमने इस धागे को पूरा रन कर दिया है, पूरा बांध दिया है। और ये धागा आपको लेवल पे बांधना जो आपने निशान लगाया, देखिए ऐसे बांध लिया और इस कॉलम से दोस्तों हमने इस तरफ बांध लिया। तो बीच में जो क्रॉस बनेगा वो हमारा सेंटर पॉइंट है। तो वहाँ से हम उनतीस रखेंगे जो हम लेके चल रहे हैं, और इसके बाद जो धागे रन कर रहे हैं कॉलम तक वहाँ हम उसको मेजरमेंट करके हर प्लेट पे और इसको कॉलम तक आते आते इसको हम तीस इंची कर देंगे। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बीच में ही आप उनतीस कर दें और बाकी आप छोड़ दें, ऐसे में बिल्कुल लेवल सही नहीं आएगा। आपको हर प्लेट पे पहले सेंटर जो है ये सेंटर पॉइंट है इसको आपको ऊपर उठा लेना जितना भी आपको रखना है इस सेंटर पॉइंट को। उसके बाद जहाँ जहाँ हमारा धागा जा रहा है चारों, उस पर आपको एक एक प्लेट पे इसको मेजरमेंट करते हुए चलना है ताकि आपके जो लेवल उसमें फ़र्क ना आए, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा। तो दोस्तों इस तरह से shuttering का वाटर लेवल किया जाता है। आपको जो मैंने वीडियो में बताया दोस्तों, इन स्टेप्स को आप फॉलो करेंगे तो जो आपका लेवल है शटरिंग का वो कभी भी ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल एक्यूरेट हो जाएगा। सबसे पहले दोस्तों हमें बीम के बॉटम करने, उसके बाद हमें छत को लेवल में करना है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक शेयर करना ना भूलिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह के वीडियोज़ मिलते रहेंगे। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आपको मेरे को कमेंट कर सकते हैं। जल्द मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक जय हिंद।